हेलो गैस आज की इस वीडियो में जानेंगे की सुपर बॉर्ण कैसे बाई किये जाते हैं बी एफ आई सी टू सुपर बॉर्ण बाई करने का फुल प्रोसेस इस वीडियो में आप जानने वाले हैं अपने मुबाईल को लेटाप मोड पे कैसे यूज किया जाता है तो इसके यह सर्च करना होगा प्लाइश्टोर में कीवी ब्रॉजर तो ठीक है हमने कीवी ब्रॉजर सर्च कर लिया इंस्टाल करते हैं अब देख सकते हैं कि हमारा कीवी ब्रॉजर इंस्टाल हो चुका है और वेट करते हैं थोड़ा सा ओपन कर लेते हैं इसको open और continue करते हैं तो सबसे पहले उपर में किलिक करेंगे 3.0 पे और यहां पर एक option नजर आ रहा एक सटेंशन का इस पर किलिक कर देंगे और उसके बात सामने ही दिख रहा Google इस पर किलिक कर देंगे गूगल पे इस पर किलिक कर देंगे और इसको उपर बढ़ाएंगे तो यहाँ पर एक आप्शन और नज़र आ रहा है Chrome Web Store इस पर किलिक कर देंगे Chrome Web Store इस पर किलिक कर देंगे और थोड़ा सा वैट करते हैं तो यहाँ पर Search बार में लिखेंगे Meta Mask और सर्च कर लेंगे पेट करते हैं थोड़ा सा आप देख सकते हैं कि Meta Mask सर्च होकर आ चुका है तो हम Meta Mask पर किलिक कर देंगे और फिर उसके बाद देखते हैं यहाँ पर Add to Chrome का एक आप्शन नज़र आ रहा है Add to Chrome सबसे उपर इस पर किलिक कर देंगे OK करते हैं चेकिंग चलेगी थोड़ी देर वेट करते हैं आप देख सकते हैं Interface कि हमारा Meta Mask Browser से Connect हो चुका है तो हम इस वाले आप्शन पर किलिक कर देंगे I Agree पे और यहाँ पर अगर हम अपना New Wallet करेट करना चाहते हैं तो एक New Wallet बना लेंगे अगर आप जो पहले से यूज़ कर रहे हैं Meta Mask Wallet वही इंपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर किलिक कर देंगे दूसरे आप्शन पर ठीक है फिरेज की यहाँ पर पेस्ट कॉपी करके लाते हैं और किसी भी एक कॉलम में पेस्ट कर देंगे तो यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया और Confirm Secret Recovery फिरेज पर किलिक कर देंगे ठीक है और यहाँ पर एक नया पासवर्ट बना लेंगे और इस पर टिक कर देंगे Import My Violet के आप्शन पर किलिक कर देंगे ठीक है तो Violet Connect हो चुका है आप देख सकते हैं Turn और इसको हटा देंगे यहाँ से ठीक है अब सबसे पहले यहाँ पर 3.00 पर किलिक करेंगे और इसको Desktop साइट पर कर लेंगे तो इस पर कर लेते तो यहाँ पर सबसे पहले हमें Ethereum का Mainnet Network शो कर रहा है और यहाँ पर हमें BFIC Mainnet Network Add करना होगा तो Add Network के आप्शन पर किलिक कर देंगे और उपर बढ़ाएंगे थोड़ा सा यहाँ पर एक आप्शन है Add a network manually इस पर किलिक कर देंगे Net Network की ठीक है यहाँ पर टाइप करते हैं BFIC मैं Net ठीक है यहाँ पर URL कॉपी कर के लाएंगे और पेस्ट कर दिया यहाँ पर चैन आइडी डालेंगे 100 और यहाँ सिम्बल में BFIC और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ ठीक है सारी डिटेल हमने फिल कर दी और यह सारा मेटेरियल आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आप अपने अप्लाइन यहाँ किसी भी ट्रेस्टेट परसन से ले सकते हो सेव करते हैं और सीट टू BFIC मैं नेट पर किलिक कर देंगे ठीक है यह हमारा नेटवर्क एड़ हो चुका है एक्टिव हो चुका है और आप देख सकते हैं कि हमारे इस वैलेट में BFIC पहले से मवजूद है तो हमें यहाँ पर डिपोजिट करने की जरूरत नहीं है आप अपने मेटा मासक अप्लीकेशन से भी डिपोजिट कर सकते हो यहाँ से कॉपी करके एड़र्स ले जा सकते हो या वहाँ पर पहले से मौजूद है तो वहीं से कर सकते हो ठीक है तो अब यहाँ पर हम super bond का contract address लाएंगे import token के option पर click कर देंगे फिर उसके बाद super bond buy करेंगे import token copy wait और उपर बढ़ाएंगे add custom token और फिर import token के option पर click कर देंगे तो यहाँ पर super bond हमारा connect हो चुका import हो चुका तो हमारे इस address पर पहले से दो super bond मौझूद है वो यहाँ पर show करने लगे ठीक है थोड़ा सा बैक करते हैं अब देख सकते हैं यहाँ पर BFIC और S bond दोनों show करने लगे अब हमें यहाँ पर super bond buy करना है तो इसके लिए क्या करना होगा तो यहाँ सर्च बार में आएंगे सबसे उपर यहाँ सर्च करेंगे swipe dot buleto dot io यह ऐसे कर देंगे ठीक है तो सबसे पहले यहाँ three dot पर क्लिक कर देंगे और desktop site कर लेंगे ठीक है अब connect wallet के option पर क्लिक कर देंगे और फिर ठीक है next के option पर क्लिक करेंगे और यहाँ नीचे देखेंगे connect का option है तो wallet connect हो चुका successfully और इससे पहले हमने एक super bond buy किया था वो भी यहाँ पर show कर रहा है refresh कर लेते हैं ठीक है कुछ नहीं तो हमें यहाँ पर कितने super bond buy करने हैं एक दो तीन इस तरह से कुछ भी कर सकते हैं तो हमें इस वक्त एक ही buy करना है तो हम एक के option एक कर देंगे और नीचे swipe now के option पर किलिक कर देंगे थोड़ा सा wait करते हैं और थोड़ा सा wait करने के बाद यहाँ पर किलिक करेंगे ठीरी डॉप पर और सबसे नीचे देखेंगे meta mask है यहाँ पर notification आचुकी payment करने की तो यहाँ पर किलिक करेंगे ना कि back मारेंगे अगर back मार देंगे तो सुपरबान पाई नहीं हो पाएगा और अगर payment कर देंगे वो भी फस जाएगा ठीक है तो यहाँ पर आते है meta mask में चोथी select open हो चुकी हाँ तो यहाँ पर notification आई हुई हम यहाँ पर confirm कर देंगे तो कितनी BFIC यहाँ डिड़क्ट होगी वो सारे कुछ रो कर रहा है देख सकते हैं 1.14 इस तरह से और confirm कर देते हैं तो जैसे हम confirm करते हैं ठीक है तोड़ा सा वेट करते हैं pending में confirm हो चुका payment confirm हो चुका है तो अब इसके लिए automatically super bond नहीं आएंगे बलकि ठीक है तो अब यहाँ पर देखेंगे कि हम 4 विंडो में थे अब हम अपनी तीसरी विंडो में चले जाएंगे swap वाली विंडो में यहाँ से दिख रही है ठीक है इस पर click कर देंगे ऐसे तो देखिए successfully super bond buy हो चुके है transaction success हो चुका है आप देख सकते हैं zoom करके दिखा देता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं कि processing में है और फिर इसको refresh मारते हैं तो यह success हो चुका है तो hopefully कि आपने देख लिया कि इस तरह से super bond buy किये जाते हैं और यही अच्छा तरीका है यही तरीका अपना है तो असानी से super bond buy हो जाएगा ठीक है अब हम इसको violet में कैसे देखेंगे थोड़ा सा यहां से दुबारा से आते हैं चौती slide में अपनी चौती window में यहां और यहां ठीक है ओके यहां पर आते हैं activity पे हैं token पे आ जाते हैं यह रहा है token तो यहां पर दो super bond पहले थे हमारे पास अब तीन हो चुके हैं तो और अब BFIC हमारी five point क हो गई और super bond हमें receive हो चुका ठीक है तो यह है full process super bond buy करने का BFIC के थ्रो उमीद करता हूं कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like share और comment जरूर करिए और चैनल को subscribe जरूर कर लिजिए दोस्तों और दोस्तों के साथ share भी जरूर कर दीजिए ताकि super bond buy करने में सबको आसा गई हो ठेंक्यू शुक्रिया